नमस्कार विध्याति मिद्रो आपड़े चेप्टर नम्बर एक नियंदर पारिभासिक सब्दो नी वाद करता हता 10 पारिभासिक सब्दो पूरा कर्या हता जेमा छेल्ले आपड़े आवक वीशे वाद करिया दी ते आवक नो सब्दयाद करिये आगलवधिये आवक इटले सु तो के धन्धा द्वारा कर्वामा आवेला वेवारना परिणाम सरूपे जारे नाणा मले त्यारे आवक केवामा आवे छे आवी आवक ना आपड़े बे भाग पाड़े आदा मूरी आवक अने मैसुली आवक एटले केज नियमित मलती आवक अने नियमित न मलती आवक तो मित्रो ए आवक ना जेव बीजो सब्द कुवज अगत्य नों सब्दा छे चुकाउने अर्थवातो जावक तो चुकाउने एटले सु तंधा द्वारा करवामा आवेला व्यावारोना परिणाम स्वरूपे ज्यारे नाणा चुकाउवामा आवे त्यारे तेने जावक तरीके उलक्वामा आवे छे इतले के पईशा अफवामा आवे त्यारे तेने जावक अत्वा तो चुकवनी तरीके ओड़कवमा आवे छे ढाकला तरीके भाडानी चुकवनी, कमी सननी चुकवनी, पगारनी चुकवनी, मालनी खरिदी खर्ती वकते नाणा चुकवमा आवे तो धन्दा माथी जारे नाणा जाई छे ત્યારે તેને ચુકઓણી અથવા જાવક તરીકે ઓડક વામાં આવે છે आज चुककाऊनीना बिय भाग बड़े छे मित्रो एक मुरी खर्च औने बिजु मैसुली खर्च तो मित्रो मुरी खर्च औने मैसुली खर्च अगाव आपडे मुरी आवग औने मैसुली आवग सब्द सीख्या येनी जे वाजे छे, येडले के नियमित थता होए अने नियमित न थता होए जे खर्च नियमित थता होए येने मैंसुली सब्दा आपड़े कईशू अने नियमित न थता होए तेने मुडी कईशू तो बार्मों सब्दा जुए मुडी खर्च अने मैंसुली खर्च एटले के लांबा गाला नी वस्तु खरीद्वा माटे थाय छे औने लांबा गाला नी जहापदारी चुकवा मा आवे तेने मुड़ी खर्च कहे छे डाकला तरीखे जमिननी खरीदी करवी, मकाननी खरीदी करवी, यंत्रनी खरीदी करवी, बेंग पासे थिली देली लोन परत करवा मा आवे, तो आवासं जोगुमा जे खर्च थाए तेने मुडी खर्च केवा मा आवे छे येटले के आवो खर्च अनियमी चे येटले के नियमी थतो नथी बीजो भाग चे मैसुली खर्च येटले के जे खर्च नियमी थतो होई येटले के जे खर्च धन्दामा रोज बरोज के नियमी थता होई तेने मैसुली खर्च कहे छे डाकला तरीके माल सामान्नी खरीदी वखाते चुकवामा आवता नाणा कर्मचारी नो पगार पाडू वगेरे ने आपड़े मैसुली खर्च तरीके ओड़कीशू साथे सथे टेलीपोन खर्च, मजूरी, जायरात कर्च वगेरे ये धन्दाना मैसुली खर्च छे तो मित्रो आ थाया बेज सब्द चुकवनी अने आवक निवाद आवे जो ये नंबर तेर खर्च जे खर्चिल रकमनो लाब जे ते हिसाबी वर्षने अंत मा मलवानो होई तेने खर्च कहे छे आ खर्च ने मैसुली खर्च कहे छे एटले के अपड़े जे खर्च करिये ये खर्चनो लाब चालू इसाबी वर्षमा एटले के बार मैना ना समय गाडानी अंदर मलतो होई तेने मैसुली खर्च केवामा आवे छे आ खर्चने बिजा सब्दमा मैसुली खर्च तरीके पण ओलखवामा आवे छे डाकला तरीके पगार, मजूरी, दलाली, कमीशन, वटाव, घसारो, बाडू वगेरे मैसुली खर्चना उदारन छे चौदमो सब्द बणिये उपज, मित्र उपज अन्ने आवक, हम तो लागे बन्ने एक जिवा, पन अलग अलग छे आपड़े आवकने याद करिये तो नाणा मले, तेने आपड़े आवक कहता हाता तंदाना वेवारना परिणाम स्वरूपे, जारे नाणा मले छे, ए आपड़ा माटे आवक छे जारे उपज कोने कैसु, कि ग्राहकने मालनू वेचान करवामा आवे केसेवा पुरी पडवामा आवे, त्यारे धंदामा उपज थाई छे, तेम पिकेवामा आवसे डाकला तरीखे, मालनू वेचान, बे रिते करियेची, रोकडे थी अने उधार, रोकडे थी वेचान करिये तो तरतज आवक थाई छे देम केवाय, परंतु जारे उधार वेचान करवामा आवे छे, त्यारे आ रकम मलवानी बाकी छे अत्यारे मलया नती, माटे तेने पन आपडे उपज तो कई सुझ, रोकर आ उप्रांद मित्रो अन्य उपज नी अंदर व्याज, भाडू, कमिशन, डिविडन, जेते वर्षना मलया होई, अथ्वातो मलवाना बाकी होई, ये बदीज रकम, आपडा माटे उपज केवामा आउसे, त्यार पच्छी नो सब्द भणिये, पंदर नम्बनो नफो अने नुक्सान, मित्रो अखु बगत तेनो सब्द छे, नफो के नुक्सान सिक्ता पेला, आपड़े बे सब्द याद करिये, मैसुली, खर्च, अने मैसुली, आव, तो जे खर्च तंदामा जे आवक दंदामा नियमित्थती होई, तेने मैसुली, आवक कहे छे, तो मित्रो एना परती आपड़े नफो, अने नुक्सान, आबे सब्द सिख्वाना छे, तो पेला सिख़्िये, आपड़े मित्रो नफो एटले सु, एना माटे आपड़े एक नानायवा उधारनी मानो के, आपड़े बजार माथी कोई वस्तु 100 रूपिया मा खरी दिये, औने कोई पण व्यक्तिने 120 रूपिया मा वेची, तो आ समय आपड़े वधाराना केटला रूपिया मले, तो के 20 रूपिया, ये 20 रूपिया, ये आपड़ो नफो थव छे, तेम कई सकाय छे, पन आ तो आपड़े एक उदारने, एक रक व्यवारने वाद करी, अवे दंधानी अंदर तो बार मैना नी अंदर घणा बधा व्यवारो थया होई, तो एना माटे नफो के नुक्साने टलेशू, तो ए समझे, तो के जे दंधामा मैसुली आवक करता, मैसुली खर्चनी रकम ओच तो तफावत अथ्वातो वधेले रकम ने नफो कहे छे, त्यानती मित्रो सामळ जो, मैसुली आवक करता, मैसुली खर्चनी रकम ओची होई, डाकला तरीके, कोई दंधानी आवक पांच लाक रूपिया छे, मैसुली आवक 5 लाक रूपिया छे, ज्यारे एज दंधामा मैसुली खर्च 3 लाक रूपिया छे, तो 5 लाक माथी 3 लाक बाद करता, वधे छे 2 लाक, ते 2 लाक रूपिया ये दंधानो नफो छे, तेम केवामा आऊशे, फरिवकत मैसुली आवक करता, मैसुली खर्चनी रुपम ओची छे, तो ये नफो छे देम केवामा आवे छे, आने आ नफाथी मालीक नी मुडी मा वधारो थाए, कोई पन नफो थाए, तो मालीक नी मुडी वधार से, आवे आगर नो सब्द जोईए, नुक्सान, मी तोर नुक्सान ना आपड़े 2 अर्थ सिखवाना छे, प्रथम अर्थ आपड़े जोईए तो, के जे दंदामा मैसुली आवक करता, मैसुली खर्चनी रकम वधु होई, तो वदेल रकम ने नुक्सान कहे छे, अध्यान्थी जोजो मी तो नुक्सान नी व्याक्या, जे दंदामा मैसुली आवक करता, मैसुली खर्चनी रकम वधु छे, तो तफावत नी रकम ए दंदानु नुक्सान थयु छे, तेम कहे वाई, डाकला तरीखे, एक धंदामा वर्सदर्म्यान्डी मैसुली आवक 2 लाक रूपिया छे, उन्ने तेनी सामे खर्च 3 लाक रूपिया छे, तो 2 लाक माथी 3 लाक बाद करवा थी 1 लाक रूपिया वद्या, तो ए 1 लाक रूपियाए धन्दानू नुक्सान छे तेम केवामा आउशे मित्रो आ नुक्सान थी मालिक नी मुडिमा घटाडो थाई छे तेम केवा आशे नुक्सान नो बिजो पन एक अर्थ छे ए आपड़े समझिये प्रकार नो लाभ मेळवयावगर गुमावेल रकम एटले नुक्सान नुक्सान नो बिजो अर्थ छे कोईपण प्रकार नो लाभ मेळवयावगर गुमावेल रकम एने नुक्सान कैशु इटले शू उदारण द्वारा समझिये डाखला तरीके आगती थायलू नुक्सान विद्यागती मित्रो आपड़े जे पन तुन्दो करता होये ए धन्दानी अंदर अकस माते जो आग लागी जाए तो आवासंजोगों मा धन्दामा रहलो माल सामान बली जाईचे अने आप बली जवाना काराणे जे रकम घटे छे ए नुक्सान केवामा आउसे इविजरीते चोरी थी थायल नुक्सान तंदामा चोरी थे जाए तो आवासंजोगों मा जे रकम घटे छे ए दन्दानू नुक्सान छे तेम केवामा आउसे अविज रिते वर्साद मा माल परड़ी जाए तो पन धन्दानू नुक्सान छे तेम कई सकाई छे तमीत्रों आजे आपने बीजाब पांच सब्दों जोया ये तमें याद करी लेशो चुकाउनी मुडी खर्च नने मैसुली खर्च उपज खर्च नको ने नुक्सान हाँ सब्दों मोडे करवाना छे बाकी रहेला सब्दों नीवार अवे पच्छीना विडियो नी अंदर खरीशो